Hello students, I am Sikinder Kaur और आज हम मैं आपको पढ़ाऊंगी class 6 की साइंस का 6 chapter changesaround us. Changes मतलब बदलाव, जो हमारे इर्द गिर्द बदलाव होते हैं, आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं बच्चों। But fun if you suddenly get some magical powers to change anything around you, what are the things you would want to change? क्या हो अगर आपके पास अचानक से जादू की शक्तियाँ आ जाए जिससे आप कुछ भी चेंज कर सकते हो, तो आप क्या-क्या चेंज करोगे, इसके बारे में आपको बताना है। ठीक है, आगे हम करेंगे। We do not have magical powers of course, but we can still change a few things around us, perhaps many things. Can you list a few things you can change around you with no magic involved? हमारे पास मैजिकल पावर्स नहीं होती हैं, ठीक है, तो लेकिन फिर भी हम क्या कर सकते हैं, अपने आसपास बहुत कुछ बदलाव ला सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको उसकी एक लिस्ट बनानी है कि आप अपने आसपास क्या-क्या बदलना चाहते हो बिना किसी जादू के। Many changes are taking place around us on their own. In the field the crops change from time to time. Sometime leaves fall from trees, change colour and dry out. The flowers bloom and then wither away. Are any changes happening in your body? Your nails grow, your hair grow, you grow taller and your weight increase as you grow. Did you realize earlier that so many changes are taking place around you all the time? तो क्या होंगे, होगा कि हम अपने आसपास बहुत कुछ चेंज कर सकते हैं और कुछ चेंजेस जो होते हैं वो अपने आप ही होते रहते हैं। जैसे कि हम देखते हैं कि खेतों में जो फसलें होती हैं वो छोटी से बड़ी हो जाती हैं अपने आप। टाइम उसको क्या होता है, थोड़े वक्त में वो छोटी होती हैं, थोड़े वक्त में थोड़ी और बड़ी होती हैं और जो थोड़े वक्त के बाद वो खुद ब खुद बड़ी हो जाती हैं, काटने लायक हो जाती हैं। कई बार क्या होता है, जो जो प्लांट्स होते हैं, ट्रीज होते हैं, उसके जो पत्ते होते हैं वो खुद ही झड़ जाते हैं और खुद ही सूख जाते हैं और खुद ही उनका कलर चेंज हो जाता है। ठीक है, आगे जैसे कि कुछ फ्लावर्स होते हैं वो खुद ब खुद, जो फ्लावर्स होते हैं वो खुद ब खुद खिलते हैं और थोड़े दिनों के बाद खुद ही मुरझा जाते हैं और बिखर जाते हैं। जैसे कि हमारी बॉडीज़ में भी चेंजेस होते हैं, हमारे जो नाखून होते हैं, हमारा वेट होता है, हमारे बाल होते हैं, हमारी हाइट होती है, वो खुद ब खुद बढ़ती ही रहती है। ये जो चेंजेस होते हैं ये अपने आप ही होते रहते हैं।
आगे हम करेंगे can some of the changes be grouped together. क्या कुछ चेंजेस ग्रुप्स में हो सकते हैं? How can we group various changes? It might help if we find some similarity between them. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, कुछ ग्रुप्स में हम चेंजेस करेंगे तो देखेंगे कि इनकी सिमिलैरिटीज क्या-क्या होती हैं। Can all changes always be reverse? क्या जो ऑल चेंजेस होते हैं, सारे बदलाव वापस से उसी शेप या उसी स्टेट पे आ सकते हैं जहाँ से हमने शुरू किया था? तो हम ऐसे कुछ पॉइंट्स पढ़ेंगे, एक्टिविटीज़ पढ़ेंगे जिसमें हम ये सब करके प्रैक्टिकल करके देखेंगे। Take a balloon and blow it. Take care that it does not burst. The shape and size of balloon have changed like figure 6.1. Now let the air escape from the balloon. हम क्या करेंगे, पहले आपको एक बैलून लेना है, गुब्बारा लेना है, उसमें हवा भरनी है और आपको ध्यान रखना है कि वो क्या ना हो, फटे ना। ठीक है, तो क्या हम क्या देखेंगे कि उसका जो बैलून का साइज है और शेप है वो बड़ी हो जाएगी, बदल जाएगी। जैसे कि फिगर 6.1 में दिखाया जा रहा है कि वहाँ पे क्या कर रही है, एक लड़की है जो बैलून में हवा भर रही है और बैलून बड़ा होता जा रहा है। ठीक है, तो उसके बाद हम क्या करेंगे, the air, let the air escape from the balloon. तो हम उसके बाद क्या करेंगे, बैलून से हवा निकाल देंगे, तो वो बैलून क्या हो जाएगा, फिर से छोटा हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, रिवर्सिबल चेंज। आगे हम एक्टिविटी 2 करेंगे। Take a piece of paper and fold it as shown in figure 6.2. You have changed the sheet of paper into a toy aeroplane. You may have lots of fun in flying this plane. Once you are tired of it, unfold the paper again. तो हम क्या करेंगे, एक पेपर लेंगे, उसको हम कैसे फोल्ड करेंगे, उसको हम फोल्ड, फोल्ड करेंगे जैसे फिगर 6.2 में दिखाया जा रहा है। जैसे हम उसको ऐसे इस तरह से फोल्ड करेंगे वो एक जहाज की शेप में आ जाएगा, खिलौने वाले जहाज की शेप में आ जाएगा। फिर तुम क्या करोगे उसके साथ, उसके साथ खूब सारा खेलोगे और जब तुम उसके साथ खेलते खेलते थक जाओगे तो उसे फिर से खोल दोगे, उस पेपर को फिर से अनफोल्ड कर दोगे, तो वो क्या बन जाएगा, दोबारा से उसी पेपर की शेप में आ जाएगा। तो ये भी क्या हो गया, रिवर्सिबल चेंज। आगे आएगा activity 3। Take some dough and make a ball. Try to roll out a roti. Maybe you are not happy with its shape and size.
Wish to change it back into a ball of dough again. तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, एक आटे का बॉल लेंगे, तो हम क्या करेंगे, उसके, उससे हम एक रोटी बेलेंगे, ठीक है। लेकिन हमें उसकी रोटी की शेप अच्छी नहीं लगेगी, तो हम क्या करेंगे, उसको दोबारा से वैसे ही बॉल बना देंगे जैसे हमने आटे से ली थी। तो वो क्या हो गया जी भी reversible change. Now think about the three changes you observed in activity 1, 2 and 3. What do they have in common? Was it possible to get the balloon back to its original shape and size? Was the size of a paper same as before and after making an aeroplane? Was it possible to get back the ball of dough again? तो हम क्या करेंगे, इन तीनों के ब-, तीनों को एक्टिविटीज़ को फिर से देखेंगे ध्यान से और पता लगाएंगे कि इनमें से कॉमन क्या था। क्या बैलून था जो, जो जिसमें हमने हवा भरी वो बड़ा हो गया साइज में, जब हमने उसकी हवा निकाल दी तो क्या उसी शेप में वो आ गया? हाँ, वो उसी शेप में आ गया था जैसे हमने उसमें हवा भरने से वो पहले था। जब हमने पेपर का जहाँ एरोप्लेन बनाया, जब हमने उसके साथ खेला और उसको खोल दिया, दोबारा से उसको अनफोल्ड कर दिया, तो वो कैसे किस शेप में आ गया? दोबारा से पेपर की शेप में आ गया। और जो आटे का हमने बॉल लिया उससे हमने रोटी बेली और दोबारा से जब हमने उसको दोबारा से इकट्ठा कर दिया, बॉल बना दिया, तो वो दोबारा से वैसा ही बन गया। अगर ये सब होता है, हमने, हमें इसके बारे में पता चलता है कि अगर ये तीनों चीज़ें वैसे ही अपने उसी स्टेट में आ गई जहाँ जब से जहाँ से हमने शुरू किया था, तो ये क्या हो गए, ये हो गया रिवर्सिबल चेंज। वही चेंज जो दोबारा से अपनी उसी स्टेट में आ जाए जहाँ से हमने शुरू किया था, उसको हम रिवर्सिबल चेंज बोलते हैं। आगे हम क्या करेंगे, इन्हीं एक्टिविटीज़ को हम दोबारा से रिपीट करेंगे लेकिन एक अलग तरीके से। जैसे activity 4, take the same balloon which you used in activity 1, blow it to its full size and tie its mouth with a string tightly. Prick it with the pointed tip of your pencil. Oops, it burst. हम क्या करेंगे, उसी बैलून को लेंगे, उसको उसमें हवा भरेंगे और वो क्या हो जाएगा, अपने फुल साइज में आ जाएगा, फिर से बड़ा हो जाएगा। उसको हम क्या करेंगे, आगे से टाइटली बांध देंगे और उसमें अपनी pencil की जो टिप होती है नोकीली, हम उसमें चुभो देंगे तो वो क्या हो जाएगा, एकदम से फट जाएगा। और अगर एक बार बैलून फट गया तो हम उसमें दोबारा हवा नहीं भर सकते, ठीक है। आगे हम करेंगे activity 5। Take the same piece of paper which you used in activity 2. Draw an aeroplane on it and cut along its outline. हमने क्या किया, जो पेपर का हमने एरोप्लेन पहले बनाया था, अब हम उस पर एरोप्लेन ड्रा करेंगे, ठीक है।
और जो एरोप्लेन की आउटलाइन होगी ना, उसमें से हम उसको कटिंग कर देंगे, तो क्या हम दोबारा उसको उसमें जोड़ पाएंगे? नहीं जोड़ पाएंगे। अगर हमने जोड़ा भी तो वो उसमें निशान रह जाएगा, ठीक है। तो क्या ये क्या हो गया, ये भी इरिवर्सिबल चेंज हो गया। Activity 6, roll out a roti from the ball of dough again and bake it on a tawa. जो हमने पहले हम रोटी की सिर्फ बेली थी और उसको दोबारा से हमने आटे का बॉल बना दिया। इस बार हम क्या करेंगे, जो रोटी हम जिस जो जिसको हम शेप देंगे उसको हम तवे पर बेक कर देंगे, ठीक है। Suppose you are asked the same 3 question which you answered after activity 3. What would your answer be now? We see that the changes which have occurred in the activity 4, 5, 6 cannot be reversed. You use a pencil and an eraser. With the repeated use, their shape and size changes. Can we reverse this change? तो जब हमने पहले हवा निकाली थी, उसको बैलून को फाड़ा नहीं था, तो वो फिर से उसी शेप में आ गया। लेकिन इस बार हमने क्या किया, इस बार हमने बैलून में को फाड़ दिया, तो वो हम अब हम उसमें हवा नहीं भर पाएंगे, ठीक है। पहले हमने पेपर का प्लेन बनाया था, लेकिन अब हमने उस पर पेपर का प्लेन ड्रॉ किया था और उसमें कटिंग कर दी, तो अब वो दोबारा से वैसा पेपर नहीं बन पाएगा, तो ये भी दोबारा से रिवर्स नहीं होगा। अब हमने रोटी को बेल बनाकर तवे पे पका दिया है, तो अब इसका दोबारा से आटा नहीं बन सकता। अब ये दोबारा उसी फॉर्म में नहीं आ सकता, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इरिवर्सिबल चेंज, ठीक है। You use a pencil and eraser with repeat use, their shape and size change. Can we reverse this change? तो आप फिर अपनी pencil और इरेजर को यूज़ कीजिए और उसको जब आप अपनी pencil को यूज़ करते जाओगे, उसको शार्प करते जाओगे, तो क्या वो दोबारा से उसी शेप में आएगी? नहीं आएगी, वो छोटी हो जाएगी। आप अपने इरेजर को लगातार इस्तेमाल करते रहोगे तो वो क्या होगा, वो भी ख़त्म हो जाएगी, तो आप उसको रिवर्स नहीं कर पाओगे, ठीक है। आगे हम पढ़ेंगे, You must have seen a potter working on his wheel. He shaped a lump of clay into a pot. Can this change can be reversed? He then bakes the pot in an oven. Now can this change be reversed? क्या किया, जो पोटर होता है, ठीक है, जो मिट्टी के बर्तन वगैरह बनाता है, उसको हम पोटर बोलते हैं। वो क्या करता है, वो एक मिट्टी का जो गोला सा बनाकर अपना जो व्हील होता है जिस, जिस पे वो गोल गोल घुमा के उसके ऊपर रखता है, तो वो क्या करता है, उसको घुमा घुमा के उसको एक गमले की या किसी बर्तन की शेप दे देता है मिट्टी को, ठीक है। तो क्या हम उस मिट्टी को दोबारा से, उस गमले को दोबारा से मिट्टी बना सकते हैं? ऑफ कोर्स बना सकते हैं, ठीक है। वो हमने दोबारा उसको, वो गीली मिट्टी होती है, हम फिर से उसको इकट्ठा करेंगे तो वो फिर से वही, उसी फॉर्म में आ जाएगा। लेकिन अगर हम उस मिट्टी को जो क्या, जो वो पका देगा उस बर्तन को बना के, वो क्या करते हैं, सुखा के उसको आग में पका देते हैं, तो तब हम उसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। Some common changes are given in table 6.1। Which of these changes do you think can be reversed? हमें आगे एक टेबल में कुछ नॉर्मल से चेंजेस दिए गए हैं कि क्या वो दोबारा चेंज हो सकते हैं या नहीं, तो हम उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। आगे we find that one way we can group change it is to see if they can be reversed. तो हमने आगे टेबल देखना है। Raw egg to boiled egg, जैसे हम कच्चे अंडे को एक बार बॉयल कर दें तो क्या वो दोबारा से कच्चा बन सकता है? तो इसका क्या आएगा, नो। बैटर टू इडली, अगर एक बार हमने बैटर की इडली बना दी तो क्या उसमें उस इडली को दोबारा बैटर बनाएंगे, बना पाएंगे? नो, ठीक है। ऐसे ही आपको आगे वाले भी करने हैं। आगे आएगा 6.2, could there be other way to bring a change? We all have seen that tools which are used to dig the soil. Have you ever seen how the iron blade in these tools is fixed to the wooden handle? आपने देखा है कि जो हम टूल्स इस्तेमाल करते हैं खुदाई करने के लिए, डिग होता है खुदाई करना, ठीक है, तो जो हमने वो फावड़ा वगैरह होते हैं उनको देखा होगा कि उसमें जो लकड़ी का हैंडल होता है वो हम कैसे उसमें फिक्स करते हैं, आपने देखा है कभी उस होते हुए? तो हम इसके बारे में पढ़ेंगे। The iron blade, the iron blade of these tools has a ring in which the wooden handle is fixed. Normally the ring is slightly smaller in size than the wooden handle. To fix the handle, the ring, the ring is heated and it becomes slightly larger in size. Expand. Now the handle easily fit into the rings. When the rings cool down, it contracts and fits tightly onto the handle. तो हम क्या करेंगे, हम जो आयरन का ब्लेड होता है उसके हर आयरन के ब्लेड होता है, जो टूल्स के ब्लेड्स होते हैं उसमें क्या होता है, एक रिंग बना होता है, ठीक है। वो रिंग क्या होता है, वो जो लकड़ी का हैंडल होता है उससे छोटा होता है। जैसे कि हमें नीचे जो टूल्स दिए गए हैं कुछ, तो इसमें ये देखो जे जो जो जहाँ पे लकड़ी का हैंडल जुड़ा हुआ है वहाँ पे रिंग बने हुए हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि ये रिंग थोड़े छोटे होते हैं लकड़ी के हैंडल के मुकाबले। तो जब हम इसमें ये फिक्स फिक्स करते हैं तो क्या करते हैं, जो ये रिंग्स होते हैं हम उसको आग में गर्म करते हैं, तब ये क्या होता है, थोड़ा फैल जाता है, ये लोहा जो होता है वो लूज हो जाता है उसमें, तभी उसी वक्त गरम गरम लोहे में वो लकड़ी का हैंडल डाल देते हैं और उसको तुरंत ठंडा कर लेते हैं, तो वो फिर से कॉन्ट्रैक्ट इकट्ठा हो जाता है, टाइट हो जाता है और अच्छे से उसमें क्या होता है, हैंडल फिक्स हो जाता है, ठीक है। आगे हम करेंगे such a change is also used for fixing the metal rim on a wooden wheel of a cart as shown in figure 6.7।
Again the metal rim is made slightly smaller than the wooden wheel. On heating the rim expand and fits onto the wheel. Cold water is then poured over the rim, which contracts and fit tightly onto the wheel. जो जो हमें 6.7 जो फिगर दी गई है, इसमें जो एक कार्ट का व्हील है, जैसे जो कार्ट होता है, जैसे वो वो होता है ना, जैसे रेडी वगैरह होती है, उसके जो टायर होते हैं, ठीक है, उसको हम कार्ट बोलते हैं और व्हील हम बोलते हैं टायर को। तो जो उसमें जो मेटल की रिंग फिट करते हैं वो भी ऐसे ही करते हैं, वो थोड़ी छोटी होती है रिम के मुकाबले, तो टायर के मुकाबले, तो हम उसको पहले गर्म करते हैं और उसको उसके ऊपर डाल के फिक्स करके फिर से उसको ठंडे पानी में उस पर उसके ऊपर ठंडा पानी डालते हैं और वो क्या हो जाती है, फिर से इकट्ठी हो जाती है और अच्छे से उसमें फिक्स हो जाती है। When we heat water in a pan, it began to boil. After some time, if if we continue the heat further, the quantity of water in the pan begins decrease. क्या करेंगे हम, जब हम पानी को किसी भी पैन में गर्म करते हैं और जब वो बॉयल होना शुरू हो जाता है, कुछ देर के बाद क्या होता है कि अगर हम उसको हीट कंटिन्यू चलती रहेगी, अगर हम उसको बंद नहीं करेंगे, कम नहीं करेंगे, तो क्या हो जाएगा, पानी की जो पानी कम होता जाएगा। The water changes into its vapour in activity 7। ठीक है, तो क्या होगा, chapter 5, you have observe that water vapour gets change into the liquid water when it is cooled. We all have noticed melting of ice. Ice melt when it is heated. What does it change into? Is it possible to change this water back into ice? जैसे कि हमने पढ़ा कि पानी लगातार गर्म हीट होता रहे तो वो कम होता जाता है, ठीक है। जैसे कि हमने फिफ्थ चैप्टर में पढ़ा था एक्टिविटी 7 में कि जो जो वाटर होता है जब वो हीट हो, जब वो उस गर्म होता है तो उसको क्या भाप बन जाता है, वेपर्स में बन जाता है, ठीक है। और जब वेपर्स ठंडे होते हैं तो वो फिर से वाटर बन जाते हैं जब वो, ठीक है। तो हमने क्या देखा, मेल्टिंग ऑफ आइस, जब जो बर्फ़ होती है जब वो पिघलती है तो वो पानी बन जाता है। जब पानी को हम आइस फ्रीज करते हैं, ठंडा करते हैं, ठीक है, तो वो फिर से बर्फ़ बन जाता है। Is it possible to change the water back into ice? तो हाँ, जो पानी होता है उसको हम जितनी बार मर्जी चाहें उसको हम आइस बना सकते हैं और आइस को जितनी बार चाहें उसको हम वाटर बना सकते हैं, ठीक है। Let us observe some more changes. आगे भी हम कुछ चेंजेस देखेंगे इसके बारे में, ठीक है। जैसे कि आगे दिया गया है, Paheli wants to know if you have ever seen a blacksmith making some tools. How does a blacksmith change a piece of iron into different tools? A piece of iron is heated till it become red hot and then becomes soft and it's beaten into a desired shape. What changes has taken place Iron on being heated. आपने कभी जो लोहार होता है, जो लोहा, लोहे को, लोहे के बर्तन वगैरह बनाते हैं, उनको देखा है? वो पहले क्या करते हैं, वो जो लोहे को आग में डालते हैं, जब जो लोहा होता है वो बिल्कुल रेड हो जाता है गर्म होके, और वो लूज हो जाता है, ढीला हो जाता है, तब उसके वो जिस भी पॉट होता है, सांचा होता है, उसके आकार में डालते हैं और वो, और उसको ठंडा होने देते हैं, तो वो क्या बन जाता है, उस सांचे का आकार ले लेता है, ठीक है। आगे हम करेंगे activity 7। Take a small candle and measure its length with the scale. Now fix it at a suitable place and light it. Let it burn for some time. Now blow out the candle and measure its length again. तो हम क्या करेंगे, हम एक कैंडल लेंगे और उसको क्या करेंगे, उसकी हाइट को हम स्केल से देख लेंगे कि वो उसकी जो लेंथ है वो कितनी है, ठीक है। उसके बाद हम उसको एक सेफ जगह पे रखेंगे और उसमें आग लगा देंगे और कुछ देर जलने के बाद हम उसको कैंडल को बुझा देंगे और दोबारा से उसकी लेंथ चेक करेंगे कि अब वो वैसी की वैसी है या छोटी हो गई है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, वो तो ऑटोमेटिकली छोटी हो जाएगी। Can the change in the length of the candle is reversed? If we were to take some wax in a pan and heat it, can this change be reversed? क्या करेंगे हम, क्या जो मोमबत्ती छोटी हो गई है जलने के बाद, क्या हम उसको दोबारा से उतनी ही बड़ी कर सकते हैं? तो हम नहीं कर पाएंगे। अगर हम एक बार वैक्स होती है जो, ठीक है, अगर हम उसको हीट कर देंगे तो क्या वो ठंडा होने के बाद वैसे ही बन जाएगी? हाँ, वो बन सकती है, बट हम कैंडल को उतना ही बड़ा नहीं कर सकते दोबारा से, ठीक है। लेकिन अगर वैक्स एक बार गर्म हो जाए और वो दोबारा ठंडी हो जाए तो वो फिर से उसी फॉर्म में आ जाएगी। आगे हम करेंगे repeat activity 7 with an incense stick. तो हम जो कैंडल वाला क्या करेंगे, अब हम किसके साथ करेंगे, इंसेंस स्टिक। इंसेंस स्टिक होती है धूप बत्ती, अगरबत्ती बोलते हैं इसको हम, उसको हम इंसेंस स्टिक बोलते हैं। Wait till it burn away completely. What are the changes that occur in the incense stick? The stick burn to produce some new material. These are ash and some gases. We cannot see these gases, but we can sense them due to their pleasant smell. Can this change be reversed? And what about the changes which occurred in the matchstick you should use for the lighting the candle and incense stick? ठीक है, तो हम क्या करेंगे, जो कैंडल, जैसे हमने कैंडल के साथ किया वैसे ही हम अगरबत्ती के साथ करेंगे। हम उसमें आग लगाएंगे और उसको पूरी तरह से ख़त्म हो जाने देंगे। तो क्या हम उससे दोबारा इंसेंस स्टिक धूप बत्ती बना सकते हैं? तो हम नहीं बना सकते हैं, ठीक है।
अगर जब वो स्टिक कंप्लीटली पूरी तरह से जल जाएगी तो वो सिर्फ क्या छोड़ेगी, एक ऐश छोड़ेगी, राख छोड़ेगी और एक गैस छोड़ देगी, स्मेल, जो हमें, जिसको हम देख तो नहीं सकते बट फील कर सकते हैं। जो उसकी अच्छी से जो खुशबू होती है हम उसको फील कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन हम उसको देख नहीं सकते। क्या इस दोबारा उस रॉक से, लेकिन हम जो कैंडल होता है कि उसका जो मोमबत्ती को हम दोबारा से बड़ा नहीं कर सकते, लेकिन जो मोमबत्ती का वो जो मोम पिघलता है, ठीक है, उससे दोबारा वो क्या होता है, वो दोबारा से मोमबत्ती बना सकते हैं हम। लेकिन अगर अगरबत्ती को एक बार राख बन जाएगी तो हम उससे दोबारा अगरबत्ती नहीं बना पाएंगे। वैसे ही हम जो माचिस होती है, ठीक है, उसकी तीली को हमने एक बार जला दिया तो हम उसको दोबारा यूज़ नहीं कर सकते हैं। Okay, so far we have discussed the changes occurring in a given object और its materials. What about the changes that occur when two substance are mixed together? ठीक है, तो हमने ये चेंजेस पढ़े हैं जो रिवर्स हो सकते हैं और जो रिवर्स नहीं हो सकते हैं। ठीक है, अब हम उन चेंजेस के बारे में पढ़ेंगे जो जिसमें हम दो चीज़ों को मिक्स कर देते हैं, तो क्या हम उसको <clears throat> दोबारा से अलग-अलग कर सकते हैं? तो अब हम इनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, in chapter 4 we dissolve salt in water. Do you think a change occurred in salt or in a water? Is it possible to reverse this change? Wait, in chapter 5 we learned how to separate salt from its solution in water. So can we say that the changes due to dissolving salt in water is reversed? जैसे कि हमने फोर्थ चैप्टर में पढ़ा था कि अगर हम पानी में साल्ट डाल दें तो क्या हम उसको अलग-अलग कर सकते हैं? हाँ, जैसे कि हमने चैप्टर 5 में पढ़ा था कि हम, हमने उनका प्रैक्टिकल पढ़ा था कि हम उसको सेपरेट कैसे करते हैं। ठीक है, आपको ये भी बताना है कि आपको खुद बताना है, आपने फोर्थ चैप्टर भी पढ़ा है, फिफ्थ भी पढ़ा है, तो आपको बताना है कि हम साल्ट वाटर में से साल्ट कैसे अलग करते हैं। ठीक है, आगे आएगा पहेली ask if you have ever seen curd being set, a small quantity of curd is added to warm milk. ठीक है, तो पहेली कहती है कि आपने कभी दही को जमते हुए देखा है? जैसे हमारी जो मदर्स होती हैं वो क्या करती हैं, घर में ही दही जमाती हैं। तो कैसे जमाती हैं, वो जो वार्म मिल्क होता है ना, ठीक है, उसमें जो गर्म दूध होता है उसमें थोड़ा सा दही डाल देती हैं। The milk is stirred and is set aside for a few hours at a warm place. In a few hours the milk change into curd. Can this change be reversed? तो क्या करते हैं वो थोड़ा सा मिल्क, मिल्क में थोड़ा सा जो दही होता है वो डाल देते हैं और चम्मच से घुमा देते हैं और उसके एक साइड पे वार्म प्लेस में रख देते हैं जहाँ से वो उसको ठंडा, ठंड ना लगे, ठंडी जगह नहीं, गर्म जगह पर रखते हैं। और क्या देखते हैं कि कुछ घंटों के बाद, आठ नौ घंटों के बाद वो क्या बन जाता है, दही बन जाता है। और क्या हम दही को दोबारा से मिल्क बना सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं, दही से दोबारा मिल्क कभी नहीं बन सकता है, ठीक है। आगे हम पढ़ेंगे, we find that a few way to bring about a changes into in a substance could be by heating it or mixing it some other substance. We also find that some changes can be reversed while some other cannot be reversed. There must be many other ways to changing things around us. It is possible that some of them could be reversed. Thus, changes around us could be grouped as those that can be reversed or cannot be reversed. In higher classes, you will learn more about the ways in which changes can be made and the way these can be grouped. तो हमने इस चैप्टर में पढ़ा, जैसे कि हमने कुछ सामान लिया, उनको हमने रिवर्सिबल चेंजेस के बारे में भी प्रैक्टिकल एक्टिविटीज़ की और इरिवर्सिबल के बारे में भी की। तो हमें ये पता चला इसमें कि क्या-क्या चीज़ें रिवर्स हो सकती हैं और किस तरह की चीज़ें रिवर्स नहीं हो सकती हैं, ठीक है। आगे जब आप बड़ी क्लासेस में जाओगे तो वहाँ पे आप इसके जो चेंजेस के और भी अलग-अलग तरीके पढ़ेंगे, ठीक है। तो आगे है कीवर्ड्स। तो आपको ये क्या करना है, कीवर्ड्स के जो मीनिंग देख के वो बताने हैं। जैसे चेंजेस क्या होता है, जैसे बदलाव, किसी भी चीज़ का बढ़ जाना, कम हो जाना अपने आप, उसको हम जहाँ जिसकी हम करते हैं चेंजेस हम करते हैं उसको हम चेंजेस कहते हैं। कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, जैसे कॉन्ट्रैक्शन होता है अ, जैसे कोई चीज़ सिकुड़ना और फैलना, सिकुड़ने को हम कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं। इवेपोरेशन वो तो आपको पता ही है, भाप को बोलते हैं। एक्सपेंशन कहते हैं, जैसे कॉन्ट्रैक्शन होता है ना सिकुड़ना, वैसे ही जो जब चीज़ें फैलती हैं तो उसको हम एक्सपेंशन कहते हैं। और मेल्टिंग होता है पिघलना, ठीक है। और आगे आपको एक्सरसाइज के जो question answer हैं वो कहाँ मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you, have a nice day. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you, have a nice day.